नमस्कार, मैं नलिनी और आप देख रहे हैं The Janta Live. और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं दिल्ली के सामाजिक कल्याण मंत्री राजेंद्र पाल गौतम जी। नमस्कार सर, बहुत बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में।
जी, जय भीम।
जय भीम। कल यानी कि बीते गुरुवार को एक बयान आपकी तरफ से जारी हुआ है कि जितनी भी सड़कें और सोसाइटीज़ और कॉलोनीज़ अभी तक हरिजन नाम से जानी जाती थी, उनका नाम इस शब्द को बदलकर डॉक्टर अंबेडकर के नाम से जाना जाएगा। उनका जो नाम है अब डॉक्टर अंबेडकर किया जाएगा। तो सर, इस बदलाव के पीछे क्या उद्देश्य है?
एक्चुअली पूरे देश में ऐसा कोई राज्य नहीं है जहाँ हमारे लोगों की बस्ती ना हो और बहुत सारी ऐसी जगह जिसको हरिजन बस्ती के रूप में बोर्ड लगे हुए हैं, जबकि लोग उसको पसंद नहीं करते, इस नाम से चिढ़ते हैं और ये वर्ड डेरोगेटरी लगता है।
जी। जी।
तो लोग चाहते थे कि ये ऐसा इस तरह का नाम का संबोधन नहीं होना चाहिए जिससे हमारे हमें अपमानजनक महसूस हो।
जी।
तो इसके ऊपर जब शिकायतें गई तो 2012 में पार्लियामेंट्री कमेटी एससी एसटी ने मीटिंग करके ये फैसला किया कि इन बस्तियों को अब हरिजन के नाम से ना जाना जाए और इसके लिए उन्होंने डायरेक्शंस दिए गवर्नमेंट को।
जी।
और उसके बाद गवर्नमेंट ने सारे स्टेट गवर्नमेंट्स को चिट्ठियाँ लिखी, ministry of social justice empowerment ने, कि भाई आप जितना जल्दी हो सके इस पे आप फैसला लीजिए और ये नाम यूज़ ना हो। लेकिन अनफॉर्चुनेटली किसी भी राज्य ने इस पे काम नहीं किया। जब मेरे संज्ञान में ये आया तो मैंने अपने यूडी डिपार्टमेंट को चिट्ठी लिखी कि आप इसमें जो भी लीगल फॉर्मेलिटीज़ होती हैं आप उनको पूरा करके इसको जल्दी से जल्दी इस शब्द के जगह, हरिजन के जगह डॉक्टर अंबेडकर इस्तेमाल हो। जैसे हरिजन बस्ती है तो हरिजन बस्ती के नाम से ना जाना जाए, वो डॉक्टर अंबेडकर कॉलोनी के नाम से जाना जाए।
जी।
उस पर फिर काफ़ी कार्रवाई हुई, लेकिन इस बीच दो साल कोरोना में निकल गए।
हम्म।
तो अब जैसे ही कोरोना खुला, मैंने सारी इस तरह की जो एक्टिविटीज़ थी वो सारी चेक की, तो मुझे वो उस फाइल का के बारे में मैंने बुलाया मीटिंग, तो उन्होंने कहा कि स्टेट नेमिंग अथॉरिटी का अधिकार क्षेत्र है जिसमें ये मैसेज जाएगा, मैटर जाएगा। फिर मैंने बताया कि इसमें ये नहीं जाना चाहिए, क्योंकि हम कॉलोनियों का नाम नहीं बदल रहे हैं, बल्कि इस डेरोगेटरी वर्ड को रिमूव करके उसकी जगह डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर के नाम पे अंबेडकर कॉलोनी या अंबेडकर लेन, अंबेडकर गली, इस तरह का करने की बात कर रहे हैं।
जी। जी।
तो उसमें यूडी डिपार्टमेंट के भी अधिकारी थे, उसमें लॉ डिपार्टमेंट के भी सेक्रेटरी थे और भी अधिकारी थे। उन्होंने फिर जब अपने अपनी बात रखी, फिर हमने उनको दस दिन का टाइम दिया कि आप दस दिन के अंदर सारी फॉर्मेलिटीज़ कंप्लीट करके और एक कंक्रीट वो लेके आइए, ताकि हम इसको आने वाले दस दिन के बाद इस पे माननीय मुख्यमंत्री जी के संज्ञान में लाके इस पर फैसला करके और नोटिफिकेशन गवर्नमेंट की तरफ से निकाल देंगे, ताकि फिर ये वर्ड कम से कम दिल्ली के अंदर परमानेंटली ख़त्म हो जाएगा और फिर इस तरह की बस्तियों को, इस तरह की गलियों को, इस तरह की लेन को डॉक्टर अंबेडकर के नाम से जाना जाएगा, ना कि हरिजन बस्ती, हरिजन गली, हरिजन लेन के नाम से।
हम्म। जी, जैसा कि आपने कहा कि दिल्ली के अंदर इस शब्द का प्रयोग बंद हो जाएगा, तो हरिजन शब्द पर पाबंदी लगाने वाला दिल्ली पहला प्रदेश या कहें कि दिल्ली पहला राज्य है। क्या लगता है इस तरीके की जो पहल है वो हर राज्य को करनी चाहिए?
बिल्कुल करनी चाहिए, क्योंकि जो डेरोगेटरी है और जो पूरा समाज जिसको पसंद नहीं करता, अपमानजनक महसूस करता है, और जब समाज की ये डिमांड है कि भाई इस शब्द को बदला जाए, जिस समाज को पुकारा जा रहा है वो नहीं चाहता कि उस नाम से पुकारा जाए, तो इसलिए जो लोग वहाँ रहते हैं वो चाहते हैं कि ये नाम बदला जाए।
जी। जी।
उसी की डिमांड पे पार्लियामेंट्री कमेटी ने अपनी रिकमेंडेशन दी और उसी के बाद ministry of social justice empowerment ने, मंत्रालय ने ये डायरेक्शंस पूरे देश की सारी सरकारों को दी, राज्य सरकारों को।
जी, ठीक है। अभी 2025 तक भारत भारत में 10 करोड़ लोगों को, ऐसा आपके तरफ से एक बयान आया था कि भारत में 10 करोड़ लोगों को आपके संज्ञान में बौद्ध धर्म की दीक्षा दिलाई जाएगी 2025 तक, जिसकी तैयारी 2024 से ही आप तमाम जगहों को बुक कर लेंगे, आपने ये बात कही थी उस बयान में। तो उसको लेके किस तरह की तैयारियां अभी तक हम कितने तैयार हैं उस बारे में हमें बताएं।
एक्चुअली दो हज़ार बीस में अक्टूबर में हम दीक्षा भूमि गए थे, तो जब दीक्षा भूमि में हम डॉक्टर बाबा साहेब अंबेडकर की मूर्ति की तरफ देख रहे थे तो हमें यकायक अपने मन में ऐसा महसूस हुआ जैसे बाबा साहेब हमसे ये पूछ रहे हों कि भी मैं भारत को बौद्ध में बनाना चाहता था, मैं गुलामी से पूरी तरह आपको बाहर निकालना चाहता था, जाति की वजह से जातिगत उत्पीड़न है और जातिगत उत्पीड़न तब तक बना रहेगा जब तक जाति बनी रहेगी, लेकिन मैं तो एक महीना बाईस दिन बाद परिनिर्वाण को प्राप्त हो गया, लेकिन क्या तुम मेरी इतनी निकम्मा और नाकारा औलाद हो कि मेरे इस सपने को पूरा नहीं कर सकते?
जी। जी।
तो वहाँ हमने संकल्प लिया कि बाबा साहेब का ये सपना भारत को बौद्ध में बनाने का, जहाँ समता, स्वतंत्रता, बंधुता और न्याय हो, सबके लिए समान अवसर हो, करुणा हो, प्रज्ञा हो, शील हो, तो ऐसा भारत हम लोग बनाएंगे।
जी।
और वहाँ संकल्प किया और हमने उस पर फिर काम शुरू किया। इस बीच दो साल कोरोना में निकल गए, लेकिन हमने कोरोना के बावजूद अपना काम जारी है। बेशक कोरोना की वजह से थोड़ा शिथिलता आई, लेकिन बेहद अच्छे संदेश हैं।
जी।
पूरे देश के सभी राज्यों से बहुत सकारात्मक संदेश आ रहे हैं। दुनिया के अलग-अलग देशों में बसे हुए कम से कम 25 देशों के अम्बेडकराइट जो, जो बौद्ध धर्म को मानने वाले हैं, बाबा साहेब को मानने वाले हैं, बहुजन समाज के लोग जो अलग-अलग देशों में बसे, वो इस मूवमेंट से जुड़ गए हैं।
जी।
और अब बहुत तेज़ी से मुहिम चल रही है, अलग-अलग राज्यों की टीमों का गठन हो रहा है। इंटरनेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी ऑलमोस्ट तैयार है, नेशनल कोऑर्डिनेशन कमेटी बनने वाली है, उस पर भी काफ़ी काम हो चुका है। हर स्टेट की कोऑर्डिनेशन कमेटी पे काम चल रहा है, कई स्टेट की बन चुकी है। धम्मरथ आ गया है, बहुत जल्दी राज्यों में धम्मरथ निकलेगा। और ये धर्म परिवर्तन का किस्सा नहीं है, ये मैं आपको क्लियर कर दूं।
जी।
धर्म परिवर्तन नहीं है, बल्कि अपने हमारे पूर्वज बौद्ध थे, हम तो अपने पूर्वजों की सांस्कृतिक विरासत में घर वापसी की बात कर रहे हैं, क्योंकि हम किसी के बाप को बाप क्यों कहें जब हमारे अपने पिता हैं, जब हमारा अपना सांस्कृतिक विरासत है और वो इतनी रिच है जिसमें सबके कल्याण की भावना है, जिसमें किसी के साथ पक्षपात की कोई कोई उम्मीद नहीं है, जिसमें किसी का कोई शोषण नहीं है, जिसमें सबके लिए समता, स्वतंत्रता, बंधुता और न्याय की बात है, तो इस मार्ग को तो आगे बढ़ना ही है। और केवल भारत में नहीं, पूरी दुनिया में जो इस तरह अशांति बढ़ी है, एक दिन आएगा जब लोग कहेंगे हमें शांति की तलाश है, और शांति की तलाश तो बुद्ध के धम्म में जाके पूरी होगी।
जी।
तो मुझे लगता है कि हम 2025 में बहुत बेहतरीन तरीके से सक्सेसफुल होंगे। और हमने अभी एक रोड मैप तैयार किया है कि इस साल अशोक विजय दशमी पे दस लाख दस हज़ार बौद्ध बनेंगे।
जी।
अगले साल 2023 में अशोक विजय दशमी पर एक लाख बौद्ध बनेंगे।
जी।
अशोक विजय दशमी 2024 में दस लाख धम्म की दीक्षा लेंगे, वापस अपने बुजुर्गों की सांस्कृतिक विरासत में घर वापसी करेंगे और 2025 में 10 करोड़।
जी।
तो हम उस संकल्प के साथ चल रहे हैं और ये हमने केवल बयान मात्र नहीं दिया है, बल्कि हमने ये संकल्प किया है।
जी।
क्योंकि जिस तरह जातिगत उत्पा, उत, ये उत्पात मचाया जा रहा है, उत्पीड़न बढ़ रहा है, जाति के नाम पे, धर्म के नाम पे भय पैदा किया जा रहा है, ऐसे में मुझे लगता है ना केवल हमारे लोगों को बल्कि पूरे भारत को बचाने के लिए बुद्धिज्म की ज़रूरत है।
तो अभी आपने बोला कि जाति के नाम पे, धर्म के नाम पे जिस तरीके से कटाक्ष चारों ओर चल रहा है, तो अभी हाल फिलहाल में ज्ञानवापी मस्जिद का मामला बहुत उभर कर आया है। हर जगह देखा जा रहा है कि मंदिर के नीचे मस्जिद ढूंढा जा रहा है, मस्जिद के नीचे शिवलिंग ढूंढा जा रहा है। इस बारे में कुछ आप कहना चाहेंगे?
मुझे लगता है कि जितना जल्दी हो सके उनको इस चीज़ को बंद कर देना चाहिए, क्योंकि मैं तो एक हिस्ट्री का स्टूडेंट हूँ और मैंने हिस्ट्री में पढ़ा है अंतिम बौद्ध सम्राट मौर्य वंश के राजा बृहद्रथ थे।
जी।
उनके सेनापति पुष्यमित्र शुंग ने उनकी छल कपट से धोखे से हत्या की और उसके बाद चौरासी हज़ार बौद्ध मठ जो पूरे दक्षिण एशिया में, भारत, चूँकि कल केवल भारत जो आज का भारत है ये नहीं था, बांग्लादेश, पाकिस्तान, अफगानिस्तान, वर्मा, ये पूरा भारत बौद्ध में था।
जी।
और यहाँ चौबीस चौरासी करोड़ चौरासी हज़ार बौद्ध मठों को, बौद्ध मंदिरों को नेस्तनाबूद किया, बौद्ध साहित्य को जलाया, बौद्ध भिक्षुओं की हत्या कराई। अगर ये खुदाई का सिलसिला इसी कदर चलता रहा, और केवल ज्ञानव्यापी क्यों, जितने भी धार्मिक स्थल हैं, अगर सब जगह पुरातत्व विभाग खुदाई कर ले तो आपको पता लगेगा हर जगह से बुद्ध के अवशेष निकलेंगे।
जी।
तो ये मुद्दा जो है ना, इसको ना छेड़े ये लोग तो बेहतर होगा, शांतिपूर्ण तरीके से भारत आगे बढ़े, वरना तो हर जगह से तो बुद्धि बुद्ध निकलेंगे।
कहना चाह रहे हैं कि इतिहास के साथ छेड़छाड़ ना की जाए, वो जैसे चल रहा है चलता रहे, वरना लोगों को कुछ और ही देखने को मिलेगा। जी।
बिल्कुल, मुझे लगता है आदमी को सम्मान के साथ जीवन मिले, सबके अधिकार सुरक्षित हों और सबको रोज़गार मिले।
जी।
सरकारें महंगाई को कंट्रोल करने पे अपना फोकस लगाएं, सरकारें युवाओं को रोज़गार देने पे अपना फोकस लगाएं, सरकारें लोगों को सरकारी खर्चे पे क्वालिटी एजुकेशन मिले, क्वालिटी हेल्थ सर्विस मिले, उस पर अपना फोकस लगाएं। देश में शांति और खुशहाली कैसे काम कायम हो, इस पे अपना फोकस लगाएं। अगर इसको डाइवर्ट करके जिस दिशा में वो फोकस लगा रहे हैं या जिस दिशा में वो लगवाना चाहते हैं, जिसमें टीवी पे आजकल डिबेट चल रही हैं, अगर वो डिबेट इसी प्रकार चलती रही और ये खुदाई का सिलसिला इसी तरह चलता रहा तो पता लगेगा कि एक दिन पूरे भारत में नहीं पूरे एशिया के अंदर बुद्ध ही बुद्ध है।
जी। कहीं ना कहीं सरकारें जो हैं वो भ्रमित हो गई हैं। जिस एजेंडा के साथ वो इलेक्शंस में उतरती हैं, रोज़गार की बातें करती हैं, लोगों के वेलफेयर की बातें करती हैं, लेकिन अचानक से इलेक्शन के जाते ही सरकार गायब हो जाती है। सरकार धर्म परिवर्तन कराने लगती है, सरकार धर्म के मुद्दे उठाने लगती है। तो कहना सिर्फ इतना सा है कि सरकार को धर्म और अधर्म की राजनीति नहीं करनी है, सरकार को रोज़गार की राजनीति करनी है, लोगों के हित में काम करना है। बहुत बहुत शुक्रिया सर, आपने हमारे लिए समय निकाला, धन्यवाद सर। फिलहाल के लिए इस रिपोर्ट में बस इतना ही। ऐसी ही खबरों के लिए देखते रहें The Janta Live. शुक्रिया।